सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप ठीक होंगे और आपके पालतू जानवर भी ठीक होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GHAZIABAD BAJIGAR में। तो गाइस aaj ki video का टॉपिक है कबूतर की मस्ती ख़त्म कैसे करें, ठीक है। जैसे कबूतर मस्ती में आ जाता है, ठीक है गाइस, मस्ती में गुटकता रहता है, मादिन के पीछे उसके पीछे ध्यान रहता है, उड़ता नहीं है सही से, ठीक है, दाना नहीं खाता कबूतर, लड़ाइया में ध्यान नहीं है कबूतर का, या कबूतर आप आगे कर रहे हो, दौड़ा रहे हो कबूतर, कबूतर दौड़ नहीं रहा, दौड़ा रहे हो, वो मस्ती में कट के आ जा रहे हैं वापस, ठीक है। तो मस्ती ख़त्म करने का तरीका बताऊंगा जिससे आपका कबूतर की जो है ना मस्ती ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। कबूतर उड़ते हैं ना टोली में, जैसे उड़ते हैं तो नर मादिन आपस में पटपटाते हुए अलग निकल जाते हैं, ठीक है, फिर बाद में आ रहे हैं वो अलग ही आ रहे हैं, या जल्दी उतर जा रहे हैं मस्ती के मारे, छत पे गुटक रहे हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहे, छोटी सी वीडियो, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, छोटा सा नुस्खा है, या आप आराम से घर में बना करके घर के सामानों से आराम से आप दे सकते हैं, ठीक है गाइस। तो वीडियो में एंड तक बने रहे।
दोस्तों ये कोई ज़्यादा बड़ा नुस्खा नहीं है, छोटा सा नुस्खा है, ठीक है। आपको एक टमाटर ले लेना है, ठीक है, एक टमाटर लेना है, पचास कबूतरों का बता रहा हूँ मैं आपको। पचास कबूतर का अगर आपके कबूतर है उड़ने वाले, वो मस्ती में आ रहे हैं, उसके लिए बता रहा हूँ, ठीक है गाइस। तो एक टमाटर ले लेना है आपको। टमाटर लेके सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि आपके नर मादिन अलग होने चाहिए, ठीक है गाइस, नर मादिन अलग होने चाहिए। और आपके कबूतर जैसे पचास कबूतर है, पचास कबूतर का दाना होता है साढ़े सात सौ ग्राम, आपको डेढ़ सौ ग्राम दाना कम देना है, ठीक है। आपको टोटल खिलाना है उसको छह सौ ग्राम दाना खिलाना है। छह सौ ग्राम दाने में से ढाई सौ ग्राम बाजरा आपको निकाल लेना है और उस बाजरे में इस टमाटर को मिक्सी में पीस लेना है, ठीक है गाइस, एकदम अच्छे से चटनी बना लेनी है। और इस टमाटर के जो रस है, ठीक है, इस टमाटर का जो जूस है उसे आपको अच्छे से दाने में मसल मसल के मिला देना है। मसल मसल के मिला दोगे आप और उसको एक स्टील के थाली में फैला के आपको छाव में सुखाना है छह घंटे के लिए, ठीक है। जैसे आप अपने कबूतर खोल ले एक बजे, तो आपको ये सुबह सात या छह बजे बना लेना है आपको, और धूप में नहीं सुखाना है गाइस। आप टमाटर का रस बाजरे में मिला के, एक पाव बाजरे में मिला के, ठीक है, आपको उसे जो है छाव में सुखा लेना है। और इसमें एक चीज और मिलानी है आपको, दखनी मिर्च मिलानी है, ठीक है गाइस। दखनी मिर्च आपको ले लेनी है, पांच दखनी मिर्च ले लेना, उसको बिल्कुल पीस के एकदम बारीक मसाला बना लेना और उसको इसी बाजरे में जब खिलाएंगे उससे दस मिनट पहले अच्छे से बाजरे में मिला लेना, ठीक है गाइस। तो क्या करना है आपको, पहली बात तो कबूतर को नर मादिन को अलग रखना है, दाना देना है आपको टोटल छह सौ ग्राम पचास कबूतरों को। छह सौ ग्राम में से ढाई सौ ग्राम दाने में आपको ये टमाटर का जूस मिला के बना लेना है और बाकी नॉर्मल खिलाना है, ठीक है। तो ये आप दो दिन करना है आपको, और कबूतर को लड़ाना नहीं है, ठीक है गाइस, कबूतर को बिल्कुल भी लड़ाना नहीं है दो दिन। तीसरे दिन आपको चिकनावा लगाना है। चिकनावा में आप जानदारी चिकनावा दे, जानदारी चिकनावा दे के, ठीक है, कबूतर की पिटाई अच्छे से करे, कबूतर को आगे पीछे अच्छे से करे, थकाए उन्हें, तावे वावे कराए ज्यादा, ठीक है, क्योंकि कबूतर को आप ढीला छोड़ दोगे तो वो मस्ती करेगा, इसलिए आपको कबूतर की पिटाई ज्यादा करनी है। और बाकी मैंने आपको बता दिया, एक पाव बाजरे में इस एक टमाटर का जूस आपको मिला करके उसमें पांच दखनी मिर्च पीस के मिला देना है और वो अपने कबूतर को खिला देना है, ठीक है गाइस।
और साढ़े तीन सौ ग्राम नॉर्मल दाना खिलाना है, ढाई सौ ग्राम ये खिलाना है। दो दिन आपको दाना कम देना है, अच्छे से तावे कराने हैं, जब आपका कबूतर थोड़ा सेट हो जाए, तीसरे दिन आपको एक चिकनावा लगाना है और चौथे दिन से आपको लड़ाना स्टार्ट कर देना है। ठीक है, सिंपल सा नुस्खा है, आप आसानी से कर सकते हैं।
सो गाइस अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। फिर मिलेंगे दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।